हाय दोस्तों, AK Trainer में आपका स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं mohr's method, जो कि बी फार्म फर्स्ट सेमेस्टर का है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
mohr's method को अर्जेंटोमेट्रिक titration के नाम से भी जाना जाता है। इसमें क्या होता है, जब हम किसी क्लोराइड आयन को सिल्वर के साथ जब एनालिसिस करते हैं तो उस प्रोसेस, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, अर्जेंटोमेट्रिक titration के नाम से भी जाना जाता है। अब चलिए देखते हैं एप्लीकेशन क्या होता है। तो एप्लीकेशन हमारा जो estimation of halides such as chlorides, यानी कि ये सिर्फ क्लोराइड के लिए होता है और इसमें जो क्या बोलते हैं आयोडीन, आयोडीन के लिए नहीं होता है, क्योंकि उसमें अगर जो बिफोर पॉइंट होता है वो ब्रिक रेड ही कलर मत देता है और जो एंड पॉइंट होता है उसमें भी ब्रिक रेड ही कलर देता है, तो इसलिए वो आयोडाइड के, आयोडीन के लिए वो सूटेबल नहीं है। ये मेथड कौन सा मेथड, mohr's method सूटेबल नहीं है। और इसमें जो मीडियम होना चाहिए, मीडियम न्यूट्रल होना चाहिए, यानी कि इंडिकेटर का पीएच सात होना चाहिए, न्यूट्रल होना चाहिए। और जो इंडिकेटर कौन कौन सा इसमें यूज होता है, पोटेशियम क्रोमेट। कौन सा यूज होता है, पोटेशियम क्रोमेट। और इसमें एंड पॉइंट क्या देगा हमारा, रेड कलर देगा या ब्रिक रेड कलर देगा। अब देखते हैं इसका प्रिंसिपल है क्या mohr's method का। तो mohr's method का प्रिंसिपल ये है कि जो silver nitrate is titrate directly against sodium chloride in presence of potassium chromate, in the presence of potassium chromate. और क्या फॉर्म करता है, ब्रिक प्रेसिपिटेट, साथ में ये सिल्वर क्लोराइड और जो बाई कार बाई प्रोडक्ट होता है वो सोडियम नाइट्रेट। तो इसका हम लोग रिएक्शन देखते हैं। जब हम रिएक्शन में सिल्वर नाइट्रेट को जब हम किसी सोडियम क्लोराइड से जब रिएक्ट कराए हैं तो किसके प्रेजेंस में, पोटेशियम क्रोमेट के प्रेजेंस में जब हम रिएक्शन कराए तो हमारा AgCl यानी कि सिल्वर क्लोराइड प्रेसिपिटेट हो गया और जो बाई प्रोडक्ट हो गया वो सोडियम नाइट्रेट। अब इसको हम फिगर के से देखते हैं तो फिगर में जैसे कि जो हमारा AgNO3 है वो ब्यूरेट में फिल होगा, तो ब्यूरेट में फिल होने के वजह से वो क्यों हुआ, क्योंकि वो सेकेंडरी स्टैंडर्ड है। कौन सा है, वो सेकेंडरी स्टैंडर्ड है। और कोनिकल फ्लास्क क्या है, ये प्राइमरी स्टैंडर्ड है। क्या है, प्राइमरी स्टैंडर्ड है। और इसमें जब हम AgNO3 को जब हम किसी, जब हम इंडिकेटर के साथ जब रिएक्ट कराए तो हमारा क्या बन गया, Ag2CrO4 बन गया, जो कि reddish brown colour precipitate form हो गया। और जब AgNO3 को जब NaCl के साथ जब रिएक्ट कराए तो AgCl जो कि वाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म हुआ।
अब इसमें देखते हैं बिफोर एंड पॉइंट। तो बिफोर एंड पॉइंट में हमारा ये होता है कि जैसे कि हम सोडियम नाइट्रेट को हम जब हम क्लोराइड के साथ जब रिएक्ट कराया तो AgCl हमारा बाहर निकल आया और जो बाई प्रोडक्ट था कौन सा था मेरा बाई प्रोडक्ट क्या बनेगा इसमें, सोडियम नाइट्रेट। और जो AgCl है वो वाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म हो जाएगा। ये हमारा बिफोर एंड पॉइंट यानी कि इंडिकेटर डालने से पहले। और आफ्टर एंड पॉइंट में क्या होता है, तो आफ्टर एंड पॉइंट में जब हम सिल्वर नाइट्रेट को जब हम सिल्वर नाइट्रेट को पोटेशियम क्रोमेट के साथ यानी कि इंडिकेटर के साथ जब हम रिएक्ट कराए तो हमारा ये रेडिश ब्राउन प्रेसिपिटेट फॉर्म हो गया। कौन सा कलर हो गया, reddish brown precipitate colour form हो गया। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम AgNO3 तब तक हम ऐड करेंगे जब तक उसमें रेडिश ब्राउन कलर प्रेसिपिटेट न हो जाए। कब तक ऐड करेंगे, जब तक उसमें रेडिश ब्राउन प्रेसिपिटेट फॉर्म न हो जाए। अब बात यहाँ ये आती है कि जो AgCl है वो बिफोर एंड पॉइंट क्यों है, क्योंकि जो इसकी आयनिक वैल्यू जो होती है वो बहुत कम होती है, जिसके वजह से ये प्रेसिपिटेट बिफोर मतलब पहले हो जाता है। और A G, A G two C R four जो है हमारा ये हाई आयनिक वैल्यू है, जिससे ये प्रेसिपिटेट जो है आफ्टर में यानी कि बाद में फॉर्म होता है। अब नोट देखते हैं। नोट में ये कहा गया कि जो mohr's method होना चाहिए, जो इसमें इंडिकेटर यूज होता है वो न्यूट्रल होना चाहिए, और जो इसमें आयोडाइड के लिए नहीं ये यूज होता है। क्यों? क्योंकि जो इसमें कलर देगा, जो ये जो रिएक्ट कराता है तो ये क्या बनाता है, सिल्वर आयोडाइड और ये दोनों सेम हो जाते हैं। यानी कि जब सोडियम जो सिल्वर आयोडाइड है उसका before point brick red colour रहता है और बाद में भी ब्रिक रेड कलर होता है, जिससे कि इसे आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पाती है कि जो कौन सा मेरा प्राइमरी स्टैंडर्ड है और कौन सा सेकेंडरी स्टैंडर्ड है। इसी की वजह से वो नहीं हो पाता है।